अर्जू कास्मी और आप देख रहे हैं आपका अपना शो बातो बातो में जैसा कि आपको पता है कि हमारे शो में different personalities आती रहती हैं जिसमें ambassadors भी हैं और इसके लावा artists भी आते हैं और politicians भी तो बिलकुल आज जो हमारे महमान है मैं पहले आपका तारूफ करवा देती हैं उनसे जी उनका नाम है अलहाच शाजी गुलाफरीदी इनको आप देखते रहते हैं टीवी पे और इनकी बाते भी सुनते रहते हैं और जितनी अच्छी personality है उतनी अच्छी बाते भी करते हैं जिससे आपको लगता है कि बहुत जल पाकिस्तान बहुत अच्छा होने वाला है तो इसी तरह हमारे दूसरे महमान जो हैं वह हैं जी बैरिस्टर मस्रूर शाह इनको भी आप टीवी पे देखते रहते हैं और आज हम इनसे धेर सारी बाते करेंगे और मजीद पूछेंगे फाटा के बारे में भी और पाकिसन की सिच्वेशन भी तो आई उनसे बात करते हैं जी जार मुझे बताईए कुछ पहले तो आप थोड़ा सा अपने बारे में किस तरह से आप आये पालिटिक्स में यह तो मैं यही से स्टार्ट करूंगा कि मैं आया बाई चांस हूँ कोई मेरा वो नहीं ता सियासी बेगरॉंड या किसी सैसी पार्टी से वबस्तेगी या और कोई दो आजार तेरह में में तो आगर आज बताओं आपको आपके प्रोग्राम में कि मैं आया था जेद वेए मेरा यह सोच भी नहीं था कि मैं इतना कुछ करूंगा मगर अब ही मैं जरूर यह कहता हूं कि मैं मैंने अपना जिमेदारे पूरा किया और वो जिमेदारे इस लेवल से पूरा किया कि पहली दफ़ा दूरा तरह जो कि अच्छाट सालों में जब से पाक्सान बना नमबर टू यह के पहली दफ़ा अचाट सालों में एक कमीटी बना यो प्राइम मिनिस्टर साब ने बनाया वो कमीटी पब्लिक रेपेजन्टेटर के कहने के ऊपर बना इस लिए उस कमीटी का कुछ रिजल्स भी निकल रहा है और इण्शालाताला जिस मकसद के लिए यह कमीटी बना ताच कि हम इस पाकिस्तान को दो रिचासतों से इक रिचासत हमें बनाना चाहिए क्योंकि बाहर से पाकिस्टान है और अंदर से हम समझ में पाकिस्तान है और रिचाज़े है दुछ लिघए ही कि कल भी इसके उपर सीमिनार हुआ और इसी महीने में जो सेशन हो रहा है इस पर रिजूलुशन से ये रिफाम्स जो है रिक्मेंडिशन जो जम्मा करा गया है रिफाम्स के हावाले से ये पास होगा और उसके बाद किये जाएगा निटिफिकेशन के लिए पर इस तरसा जिसके जिसके तहट जब तक प्रिजिकर कोई चीज नोटिफाई नहीं करता है तो उसके तक वहां पर हर्लिमेंट के दूँ कुछ नहीं हो सकते इससे पहले फार्णा का जितना पाली मेंचेरियर रहा है मैं उसको गदा समझता हूँ कभाईली आवाम को क्योंकि उन्हों न मगर फाटा के लिए कोई कानून आप नहीं बना सकते ना फाटा के देहतरी के लिए कोई कानून ला सकते तो मैं इसलिए उसको गदार का अलफाज देता हूँ कि उन्होंने ये जिमेधारे पूरा नीक है और मैंने मेड़म अर्जू यहां तक का हुआ है अपने अवाम को दो सल पहले कि अगर ये रिफार्म से नहीं आया तो मैं ना अपना जाय करूंगा ना अवाम को दोगा दूंगा मैं 2018 के इलेक्शन नहीं लड़ू और आपके इस प्रोग्राम में एक दाफा फिर में अपने कबादियों से और अपने हर्के के अवाम से यह बादा करता अपने कास्ट चला होगा और उस कास्ट का मकसद होगा कि कबाले अपना और जाय मत करें आपको यह रियासत पाकिस्तानी नहीं समझता है आपको वह नहीं दे रहे जो बाकी पकिस्तानीनों को मिल रहा है मगर उमीद यही हुआ है कि इन्शाला ताला कल जो सीमीनार हुआ उसमें सर्ताज जजी साब आया हुआ था, जर्नल अदुलकादर बलोज साब था, सेफरांड मेनिस्टर वो तो चेर्मेन था, नासर जन्जुआ साब था, जर्नल जो अनेशनल सीक्विरेटी का इड़ाईजर यह साब का, यह साब आये हुए थे और उसमें अबेसेडर्स थे, इंटरनेशनल जितने भी यहां कम्यूनिटी है, वो सब आये हुए थे, तो उन सब को भी यहीं कहा गया कि इन्शाला ताला इस सशन में यह रिफार्म्स जो सिम्मेर्ड वाइसेंबली में यहीं बात बैरिस्टर साब की तरफ लेकर चलूंगी कि आप क्या कहते हैं इस वारे में लेकर बात यह है कि आईने पाकिस्तान, पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो इलाके हैं उनको डिफरेंट तरीके से उनके स्टेटर्स डिटर्मिन कियो हैं, यह आर्टिकल वन जो हमारा आ उसमें जो भी रेगुलेशन है, उसमें जो भी गवर्ननस है, वो प्रेजिडन्ट ऑपाकिस्तान थ्रू गवर्नर करता है, और वो शाह साब ने बिलकुल सही फरमाया है, अगर यह रिफॉर्म हो जाता है, इसको अमली जामा पहना दिया जाता है, तो मेरे ख्याल में फाट लोगों की हद तक उनको प्रिवलेजिस मेल रहते हैं, वो जो बेनिफिट है, जो कौमी धारे में लाने का, वो डिरेट अवाम तक नहीं पहुंच तक था, तो अगर यह जो शाह साब ने रिफॉर्म्स की बात की, अगर इसको यह अमली जामा पहना लेते हैं, तो एक तो व पर तमाम स्टेक होल्डर्स ने अगरी किया था, उसमें एक नुक्ता यह भी था कि फाटा को मेंस्ट्रीम किया जाएगा, क्योंकि जब तक फाटा पसमांदा रहेगा, जब तक फाटा मेरे फॉर्म्स नहीं आएंगे, तब तक तेश्दगर्दी के खिलाफ जो कौम की है, उसमें काम्याबी नहीं आसा है, आप यह देगे ने सर, जो फाटी ऑपरेशन होता है, वो भी उधर ही होता है, ड्रोन आटैक्स भी उधर ही होते हैं, और फिर वो तालिबान का भी वहीं पे कहा जाता है, तो सर, आपको क्या लग रहे हैं, किस तरह से चीज़ सही हो सकत है, उपर उपर जो खावा से वहीं सारा सब कुछ सिब्मेट लेते हैं, नेशनल एक्षन प्लेन से पहले नेशनल एक्षन कमेटी बना, और मेला का शुकर अदा करता हूँ कि फाटा की तरफ से मैं उसमें नमाइन दाता है, चुदरी निसार के सरवराई में इंटिरियर मिन पाकिस्तानियों के लिए पुरा कि और उसके बाद कबायलियों को, क्योंकि इसका ये जो फाटा का जो स्टेटिस है, ये फाटा के आवाम के लिए तो मसला है, मगर वहां के आवाम से ज्यादा पाकिस्तानी आवाम के लिए मसला है, अगर आप देखें, तो पूरी दुन्य हमें अगर पाकिस्तान देशितगर्दी की उपर बदनाम है कि पाकिस्तान एक देशित गर्द मुलक किसलिए कहा जाता के वहां देशित गडद रहते हैं तो जब से पाकिस्तान बना था नाइन फॉर्टी से से लेकर आज के दिन तक जब तक ये इसका नोटिफेकेशन नहीं हो जाता है इस रिफाम्स का उस वक्त तक हम सब जितने लोग हुकुमत में रहे हैं जितने लोग पारलीमेंट में रहे हैं सब हम इस जिसका मुझरिम हैं और मैं मुझरिम समझता हूं कि इसके उपर काम क्यों हा, बशबूर मुल कीपीके की जितने भी हमारे पखतौने लीडरशिप उनको भी ताटा परया से तो कोई नेशनल लेवल का लीडर्स नहीं है. वहाँ से तो सरफ पार्लिमिंटिरियन ही आता हृँ. कबाईलियों का जो लीडर्शिप है वो हमारे पखतुनों का जो किपी के से लीडर्शिप है वहीं कबाईलियों का लीडर्शिप है अभी इसे ये होगा कि अगर ये मेंस्टीम लाइन में आ जाता है फाटा तो इसका मतलब ये कि पाकिस्तान दो रियासतों से एक रियासत बन की क्योंकि दुन्या में कहां भी एक रियासत के अंदर दो कानून नहीं है और यहां हमारे मुल्क में है इसी वज़ा से अगर हम समझे कि इंडिया हम से पीछे था 90 से पहले 90 के बाद इंडिया ने ज्यादा तरक्की किया इसी वज़ा से किया ये FCR जो कबाली आलाके में जो कानून है जो निजाम है ये निजाम पुरे बरसगीर में होता था यहां पाकिस्तान में लहोर में होता था कलाथ में होता था, जीबी में होता था, गिल गिल बलतिस्तान अब इसी से अंदाजा करें कि जहां FCR रहा, वहां क्या हालात पेदा हुए और क्या हालात बने और जहां FCR नहीं था, वहां अलchमदलिले बननिजबत कबाईली इलाके का बहुत बेहतरी है और अगर भी मैं आओ जो इस के उपर के पंजाब के उपर वो इखतलाफ अपनी जगा लेकिन सर इक चीज़ और बैरिस्टर सापकी तरफ भी जाना चाहूंगी और आपसे भी पूछूंगी कि मैं आज कल जो हम लोग देखते हैं चाहे वो पलेटिशन्स हों चाहे वन लॉयर बरदाश्ट कम हो गई है हम एक दूसरे की सुनने को तैयार नहीं है जिस तरंगी लैंग्विज यूज हो रही है आपको भी मालूम है जो पलेटिशन्स एक दूसरे के लिस्तेमाल कर रहे हैं एवन जो अगर मैं कहूं तो कल के आई वे जिससे आप कहते हैं न बच्चे थे जिन को कहें कि आप बिलावल होगे बुक्तावर होगे तो ये जो बड़े पॉलिटेशन्स हैं या जो एल्डर्स हैं उनके समझें तो वो तमीज बीच में से कहां चली गई है इसका बेसिकली अर्दू शायरी में तो जवाब है वो कहते हैं कि जिन को पाला था वहीं मुर खाजा देने जगे बात ये हैं कि पाकिस्तान की सियासत नाइटीज के अगर आप देखें तो वो इसी तरह थी आप शेख रशीद साब की इसेंबली की फोर पर ऐसे ऐसी तक्रीरें खास तो पर ये करते थे कि जो आप अभी पैमरा के कवानीन सकते हैं आप उनको दुबार किसी को इसका फाइदा नहीं जब दोनों पार्टियों ने सफर किया इन्हों ने जो मौइदा किया अपस में मिसा के जम्हुरियत थोड़ा मिचूरिटी आई इनके अंदर सियासत में आप देखें जब पीपल पार्टी का पिछला दोर है उसमें दस बाते होंगी उसमें को प्रिम कोर्ट पहुंच गए थे मार्च हुआ लांग मार्च जब उनको मौका मिला इफ्टखार चोधरी के लिए तो वो भी लाहोर से रवाना हो गए लेकिन जबान और बयानात की हद तक आप देखें एक पुलिटिकल मिचूरिटी का मुझारा होता था यह जब धरना सिय स्यासत यहाँ पर शुरू हो गए हमें वो नाइनटी की सियासत नाइनटी के बयानात और वो जो एक दूसरी की शर्म और हाया का जो एक परदा होता है वो मेरे ख़्याल में चाक हो गया और वह छीदेशे शुरू होए थे वापत excess मेलकि बलकि उसे भी जड़र पीछे चले करें लेकिन हर चीज़ करने का एक आईनी और कानूनी और एक इखला की तरी लेकिन सर्ड लॉयर्स भी हर वक्त जब देखो बाहर कड़े होतें तो लॉयर्स का भी मैं आपको बताता हूँ हुआ यह था कि जब लॉयर्स मुव्मिन्ट शुरू हुई जिस तरह देखें अफग लॉक उठाओ, क्लाशन कोफ उठाओ, और मुझे याद एक सेकर्टरी ओफ स्टेट होते थे, इंगलेंड से आये थे, तो उन्होंने शम्शतू कैम था पिशावर के पास, उन्होंने खड़ो के तकरीर की, और उन्होंने उनको जजबा दिलाया कि जो यह तुमारा, सेव य ले के आएं, आप देखें, जब पाकिस्तान मुव्मेंट थी, कादियाजम ने, कादियाजम रह्पुत अले ने स्टूड़न्स को बहुत उभारा, उनको आगे तक लेके गए, लेकिन जब पाकिस्तान बन गया, तो उन्होंने अपनी तक्रीरों में का, अब पाकिस्तान ब लुग गई उनका काम था कि लॉयर्स को वापस अपने अदालतों में वापस लेके आएं और अपने उसी उसको टोन डाउन करें, इसलिए आप देखते हैं कि यहां पे कभी लॉयर्स पुलीस के साथ भर जाती है, कभी अवाम के साथ भर जाती है, तो यह उसके मेरे ख्याल कि अखिलाफ होता है, अखिलाफ, और यहां हक है. मगर इस किसम की बाते करना, वो जिर्फ तब होता है, जब, मैं सरुजि आप बरिस्टे साब इस बात पर मुझ से नराज नहो, विग यह खिला. से स्यास्ट करना चाहता हूँ खिद्मत के लिए करना चाहता हूँ और मकसद ही होता है पबले का उड़ देने का कि जिस बंदे को हम एलेक्ट कर रहे या जिस पार्टी के लोगों को हम एलेक्ट कर रहे कि वो हमारा खिद्मत करें अब ही मैं आपको बता हूँ देखा हमारा फार्म से इखतिलाफ इस इमली में किया कि ये इसमें हमें कॉंफिडंस में नहीं लिये मैं जतना समझता हूँ मौलाना साथ को मौलाना साथ इतना जीरक लीडर बहुत कम होंगे पाकिस्तान अगर वो उसूली स्यासत करता तो वो पाकिस्तान का मलेशा का मातरे महम्मद जैसा लीडर्शिप बना टर्की का तयब और्डगान जैसा बना वो पाकिस्तान का ये बन सकता था अगर वो उसूली स्यासत करता नहीं है सिर्फ अपने माफदाद को देखता है इसी वज़ा से वो सिर्फ जनुबी अजला तक उनका सियसत मदूद हो गया के पी के में भी सिर्फ एक अलाका है जनुबी अजला कौार्ट से उस तरफ वहां पर भी मिलता है सीटे नहीं मिलता है अगर हम सियसादान उसूली सियसत करें मैं समझता हूं कि जतने मसले हमारे मुलक में हैं सब के सब हल भी हो सकते और खत्म भी हो सकते और अगर हम अपनी मफाद मफाद की सियसत करें अपनी मफादात को देखें तो यहीं कुछ हमने अवाम को भी देना होगा और हमारे आने वाले नसलों के लिए हम कुछ इस किसम का मस्तक्बिल नहीं दे सकेंगे जैसा आज तक हमने नहीं दिया हमारे मुकाबले में बाकी मुल और वो सब हमसे आगे निकले क्यों नेकले तो उनको अच्छा लीडिर्शिप मेला मैं एक्जेमपल देता हूँ अपने पखतुनों पखतुनों को और आपने पखतुन लीडिर्शिप को कि देखो यहां पंजाब में ना उब्जादा नसुरला वा करता ताला ताला उनको लेवर किया अब याब यह दो नमंबर का जो वाकिया हुआ तीस तारीको के किपी के से लोग आए यहां पंडी से कोई नहीं गया है बनी गाला बारा को से मरी से गुजर खान से आटरक से कोई नहीं आया है और किपी के से लोग आए हम किपी के के लोग पखतुन जो चेंज लाते हैं उनका यहीं मजबूरी है कि उसको आज तक इस तरह लीडर नहीं मिला है कि उनके मायार पर पुरा उत्रा हो अल्दा करे कि हमारे पखतून एककटा हो जाए और उसको इसके समका लीडर मिले जैसा पंजाब के लोगों को मिले हैं हम इसी टॉपिक पर दुबार आएंगे कि मुझे अभी एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है जी नाजरीन यहां से हम चलते हैं एक छोटी सी कमर्शल ब्रेक की तरफ आप कहीं माज जाईएगा देखते रहें बात अबड़े वेलकम बेग नाजरीन वापिस चलते हैं मेहमानों क की तरह जहां से बात छोड़के गहते हैं वहीं से शुरू करेंगे सर जैसे अभी आपने दो तारिक की बात की तो इस तरह के आप लोगों को दोनों को क्या लगता है कि इस तरह के धरने या स्ट्राइक होनी चाहिए या इससे क्या नुक्सान हो रहा है इससे पहरें मैंसर पंजाब का कोई भी लिडर देखिए वो अपने वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं हमारे छोटे सूबे जो छोटी कौमे हैं उनको उनका हक नहीं मिल रहा अब बिजली जो है वो उसका खालिस मुनाफ़ा के पीके को नहीं मिल रहा अगर वही पूरा मिल जाए और वो लग ज पार्टी अफ़ती आफ़ताब शिर्पावस साब जो है फ़टर रेफारम्स भी इनके लिए बात कर रहे हैं जो के उसके लिए लाहोर है या जिस तरह आज कल जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो फोकस है वो सिंध है उसके लिए पंजाब में देखें वो तो दिल से उपोजिशन भी नहीं करते नवाज शरीफ की क्योंकि हो कहते हैं कि सिंध में हमारे हाथ से हुकूमत ना निकल जाए तो हमारे हाथ फैडरेशन के इशूज भी हैं तो अगर हमारे हाथ जो कौमी दोलत है उसकी मसावी तकसीम होती तो फिर शायद इतने ज़्यदा इशूज ना आते नवाज शरीफ अच्छा लीडर है लेकिन लाहोर के लिए ये जो औरिंज के नीली पीली कोई ट्रेन चला रहे हैं इसमें बलुचिस्तान में देखे हैं उनके हेल्थ के अभी एट लिस्ट वो जो ट्रेनिंग पुलीस ट्रेनिंग एकैडिवी तो उसकी दिवार उंची हो जाती वहां पे हब से सड़क बन जाती तो बात ये है कि ये वो सी पैक का बात सी पैक की बात करते है ना तो अगर उसकी मसावी तक्सीर चोटे सूबों में जो ये एक एलिमेंट पाया जा रहा है कि सी पैक के जितने भी अच्छे लुक्रेटिव प्रॉजेक्ट्स है मैं अब लाहूर की औरिंज ट्रेन जो के एक लोकल ट्रांसपोर्ट सिस्टम है उसको सी पैक का इसा कभी कहते है तो ये बेरेश्टर साब ये किला तो मेरा है अब बताए ना सारा तो पूरे पाकिस्तान के लिए वज़िव आजब होगा शाबाज शरीफ को तो क्रेडिट इनका जाहिज है लेकिन ये क्रेडिट नवाची को देना वोगा लाए अब या अमेरिका को आप देखे अमेरिका के इलेक्शन में क्या रिजल्ट आया कोई ये सोच सकता था कि अमेरिकान इस तरह फैसला करेगा लेकिन सर नावा धर्नावा ना कुछ और का क्यों नहीं अभी भी हर्ताले हो रहे वहाँ को ऐसा नहीं है इलेक्शन में ये रिजल्ट एक्सेप्टेड नहीं था जो रिजल्ट आया क्यों आया जो जन्वन अमेरिकान थे उन्होंने ये चेंज लाए उन्होंने ये सोचा कि हम ये कोशश करते कि हम सिर्फ अपने आपको इसी तरह सुपर ताकत काइम रखे इसलिए उन्होंने ये फैसला किया ये किसी कि उसमे भी नहीं था किसी ने इसके उपर तज्या भी नहीं किया था कोजी मीडिया की ये ड्रंस ड्रंस जीतेगा जिस तरह इमरान खान को भी जो देहने फेस्बुक अब जरल परवेज मुशर्फ था वो पाकिस्तान आया फेस्बुक की वज़े से कितने लाग फैन है वो आया तो एरपोर्ट पर टाइब बन थे ये इसी तरह इमरान खान भी फेस्बुक पर डेल सांटर थारां झान है तो जो पपरने चाम्प डिए खुल में जह वोंका तैकर व कर दो है मिडिया अचीज जो वोग चीज जो है वोट्स पी टरांसलेट हो बरिस्टर साब इसलिए मैं के तो आप असोने मुझे बरिस्टर साब देखो पीपल्स पार्टी का लीडर्शिप कहां से है सिंसे है वो बस संत तक मौदूद हो गया नवाशरीफ और शवाशरीफ कहां का है कहां के है पंजाब के इसलिए मैं ने ये बात कही अगर हम पखतुनों ने सोच कर फैसला नहीं किया और हम इसी तरह डिवाइड रहे कोई कौम परस की पीछे कोई मौलवी की पीछे कोई मजबी पाटी की पीछे हम इसी तरह मजबूर और आपने आने वाले नसलों को हम इसी तरह तारीकियों में रखेंगे यह वजा तो निए कि इंदिया भी हमाने पर णबेका है मैं यह किता हूँ मैंने सीदह एक्सिमपल आपको दिया खत्त कि इससे बड़ा जो अभी अमेरिका में जो एलेक्शन और उसका जो रिजल्स हाया इससे बड़ा एक्जेम्पल हा हमारे लिए और कोई नहीं है हर कौम को खुद मतहद होना होगा और उन्होंने अपना हक लेना होगा अगर हमारे किपी के को हक नहीं मिला है उसका वज़ा भी यहीं है कि हम मतहद नहीं है अगर हम मतहद होते तो मरकस जतना हमारा हक बनता है NFC Award में बाकी चीज़ों में वो पूरा हक हम लेते मैंने जरूर यह जिमेदारी पूरा किया है कि पखतुनों को सेकंड बेगस्ट प्रॉमिस बनाने के लिए यह काजमे ने शुरू किया और अलहम्दुल्ला इस काजमे मुझे काम्याबी मिल रहा है और इसमें कौमी वतन पार्टी भी इनके साथ है हम अफ़ार शर्पाउस साब ने हर फ्लूर पर हमने बिलकुल डेमांड किये कि फाटा को हला के मौलाना फजल रह्मान साब रिफरेंडम रिफरेंडम के बात करें और रिफरेंडम के आहीन में उसमें वो गुझाईश भी नहीं तो हम तो कहते हैं बगए रिफरेंडम के फाटा जो है वो बंगे के पीके का इस्साब यार रिफरेंडम के फाटा के पास जाना है हम पागले किया हमरा दिमाग खराब है कि हम जब 2018 में पाबले के पास जाए वह हमारे उपर पतर पेंके यह हम अपने लिए इस किसम के हालात हमने वहां बनाना होगा 2018 में जब हम पाबले के पास जाए पाबले का हमारे उपर पूल पेंके इससे बड़ा रिफरेंडम और किया है अचा आर्टिकल 247 का जो एक जरगा सिस्टम है कि जरगे से पूछो हम पालिमेंटेरियन यहां बेटे हैं उनके नुमाइंदे हैं यही एक जरगे का जो कानूनी तरीका है इसी सी पूरा होता था मगर हमने पिर भी किमिटी को कहा सरताज जजी साब को और पूरे किमिटी के मेंबर को कि आप जाए और हर एजनसी का विजिट करें और मैं उनका शुकरिया भी अदा करता हूँ कि इस हालात में भी अपने इस प्रोग्रान से पहले जो बात की कि फाटा के मतलब बाहर बाहर दुन्या में जो लोग बेटे वो क्या सोचते और क्या देखते हैं और उनका क्या सोच है इसके मतलब अगर उसके बावजूद भी ये कमीटी हकुमत की तरफ से जो बनी थी हम तो फरीक थे बाथ लोग कहते हैं कि फाटा का इसमें नमाइंदेगी नहीं था हमारा नमाइंदेगी तो हो नहीं सकता ता हम फरीक थे हम डिमां को सुनें वहां सियासी एक दौाजार बारे में एक्स्टेंड हुआ है तो सियासी पार्टियों के जितना वहां नमाइंदेगी वो भी आया था हर मुक्तबाए फिकर से सेवल सुसाइटी और अलुमा किराम और सब आयते और कमीटी को हर एक ने अपना मोकिफ बयान किया और उसके बाद कमीटी इस नतीजे पर पहुंची कि बाकी रिफांस हम ने पार्लिमेंटियरियन ने और कमीटी ने कंसेंस से बनाए और उसको पार्लिमेंट तक ले गए हां पखतुनों को हम जरूर ये कर रहे कि कीपी के का गेटवे नहीं है कीपी के ऐसा है जैसा है कि उसे ब इंडिया के साथ है और उनका पोर्ट है आपका पंजाब प्रोविंस इंडिया के साथ है कश्मीर के साथ हमारा कीपी के सिर्फ इस किसम का प्रोविंस है जिसका बार्डर किसी के साथ नहीं लगता है बाहर किसी मुल्क के साथ हम फाटा क्या दे रहे है कीपी के को कीपी के को ह रहे हम KPK को मदबूत कर रहे next week के ओर यह मोका दे रहे काने वाले वक्त में अगर हमेरे KPK के आवाम ने सही फऴसला किया तो प्रेजिदिन्ट तो वैसा बी जैसा जो कंसेफ्ट अब पंजाब और सिंद्द का बना हुआ ये चेंज हो जाएगा के पीके के तरफ प्राइम मिनिस्टर आ सकता है के पीके से अगर मिसाल के तोर पर वहां से बड़े उहदों के ओपर यहां इसलाम बाद में कोई बैठता है जाहर है कि उनको हक में लगा पखतुनों को और के पीके को अपना पूरा राहे पे लगा उसी अगर आल पर्टी कॉनफरेंस होती है उसमें भी कोई नहीं जाता अगर टर्किश प्रेजिडेंट आ रहे तो भी एक पार्टी कहती है के नहीं जाएगी तो मुझे ये बताएं कि इस तरह से हम कमजोर नहीं करें पाकिस्तान को जब ही तो इंडिया भी आमले कर रहे है तो ये मैं पहले भी एक दो प्रोग्राम में कह चुका हूँ कि जब फॉरन डिगनिटरी इस फॉरन हेड़ स्टेट आते हैं वो नवाज शरीफ के जाती महमान नहीं है उसके सचाई पी नहीं आए वो हुकूमत के महमान भी नहीं है वो मुम्लिकत के महमान है वो हुकूमत से बीग उपर चीज़ है और जब वो पार्लिमेंट से खिताब कर रहे हैं तो चलो इमरान खान नवाज शरीफ को नहीं मानता वो चोर है पार्लिमेंट के तब मेंबर है ना तनखा तो ले रहे है ना उस पार्लिमेंट में आ की सुनने उसको आप बना वे और उसको इज़त दे रहे हैं लगाज शरीफ को तो इज़त नहीं दे रहे हैं यह अपना आपको जलील नहीं कर रहे हैं अपना आपको बीज़त नहीं कर रहे हैं पखतुनों को बीज़त कर रहे हैं पखतुनों को इसलिए जलील कर रहे हैं कि पखतुनों ने इनको लीडर बन दुमर वो भी चलो अटक वो रस्ता तो बंद कर दिया चीफ मिनिस्टर को नहीं आने दिया ठीक है जो असलामबाद से तो आ सकते थे यहां से बलोगा आपने वही बाद की उसी को एक्स्प्लेंट असी हजार वोट इन्हों पिड़ी से लिया था असी हजार में से बीस हजार ही आ जाते तो इमरान खान को बनीगाला की पाड़ी से आवाजे देनी की जरूरत नहीं थी क्या हो भी पखतुनों मुझे अतारो नीचे पाड़ से ठीक है दूसरी बात यह शाह महमूत कुरेशी के जो खाली जो वो होते हैं पेरोकार जो होते हैं उनको क्या मुरीद मुरी गाला के घर में गरम गरम सौफों में बैटे हैं एक तस्वीर आई उसमें उनको एक सफेल सा कुता भी अंदर बैठा हुआ है इंटर के पास और मेरा खून खोलता है जो मेरे पठान भाई मेरे पठान एमने एम पीए बाएर सर्दी में घर के बाएर ठेटर रहे हैं उसके घर के अंदर आने तक की बिज़तन ने और पफितनों को लिए अफड़ सीम चीफ पनिस्टर बहुत बड़ा रुदमा है और यह और उतना Schw में आने खाने लिए आफिस को बिल्कुल यह बास ही किया रहा है नचवाना हो तो हमारा चीफ मिनिस्टर मार खिलवानी हो तो हमारा चीफ मिनिस्टर शाह महमूज, जांगीर, तरीन, एटियम, मोटी मोटी असामिया वो और उनका वो सफैद कुता वो घर में बैठा हुए लेकिन सर लोग यह बी कहते हैं कि इतना शोर मचाने की वज़ा से ही जो है वो अब प्राइम मिनिस्टर को एक्स्प्लेशन दे नहीं पड़ी है तो उससे सुप्रीम कोट की प्रूसीडिंग में क्या फर्क पड़ेगा मुझे बताएं तरकिश प्रेजिडेंट की सामने अगर यह तक्रीश सुनते हैं या नहीं सुनते मैटर तो सुप्रीम कोट में और वो जो तीन वाल्यूम है जो दिये हैं इन्हों एलिफ लेला की कहा वो सुप्रीम कोट ने देखना है ना मेंने फैसला करना है ना शाह साब ने फैसला करना है ना इमरान खान ने फैसला करना है मैटर सुप्रीम कोट में है ना अच्छा अब लेकिन ममलिकत आफ स्टेट जो मामली जो स्टेट की होते हैं वो तो चलते रहते हैं अब अगर पाकिस्तानी मेरा फ़र्ज है कि मैं उसको उसको ताजीम दूँ ने अर्जू एक बात महरूख हम पखतुनों ने और के पीके में उनको जो उट मेलाए पीटी ए पीटी आई को और इनकी जो मेंबर पखतुनों ने बने अमरान खान खुद एन वन से मुन्ताखिब भी हुआ था चोड़ दिया बाद में इसको इसलिए वहां से बेजाता कि यह जाकर हमारे मसलों को हाइलेट करेंगे हमारे मसलों को हल करेंगे और जो वादे किये हैं यह वादे पूरा करेंगे अभी सिर्फ वो लोगों से जो वादे किये गए थे एलेक्शन के दावरान लोगों को दोका देने के लिए लोगों के साथ मैं समझता हूं बहुत बड़ा ज्याती हो रहा है अगर कोई सोचे ना पाकिस्तानियों के लिए ऐसे बड़ा और कुई वो नहीं है एक्जेम्पल कि जिनके साथ वादा किया गया था और जूनों ने इसको लीडर बनाया और जूनों ने उनको एक सूबे में हुकूमत दिया उनके साथ क्या हो रहा है अगर खुदाना खास्ता खुदाना खास्ता उनको बाकी पाकिस्तानी उड़ देते हैं और उनको पाकिस्तान का हेड बनाए जाता है पिर उनका भी यही हशर होगा जो आज की पीके वालों का है मेरे बेटे ने इसको रिकार्ड पर भी लाना चाहता हूं और यह रिकार्डिंग हो भी रहा है कोई ऐसा नहीं है कि मैं इस बात को आफ दी रिकार्ड रखना चाहता हूं नहीं मैं रिकार्ड पर लाना चाहता हूं इन्होंने इंडस्टिय लिस्टों को बलाया था कराची में ब्रेकफस्ट पर, एमरान खाने, मेरे बेटे ने इनको कहा कि मैं आप से सवाल नहीं करता हूँ, मैं आपको सजेशन देता हूँ, आपको पखतुनों ने के पीके में हुकुमत दिया, आपको एक्जेमपल बनाना चाहिए था, पंजाब के लिए, सिंद के लिए, बलूचिस् और उसके साथ साथ, बाकी जो है, उनको भी बनाम करे हूँ, और वहां कुछ डिलीवर भी नहीं करे हूँ, और आप दरने दे रहे हूँ, और आप बाकी पाकिस्तानियों का नुक्सान भी कर रहे हूँ, तो उसने उसको जवाब नहीं दिया अमरान खाने, सामने बेटा था बिलकुँ आमनांखान ने जवाब नहीं दिया और साथ उसके साथ बेटी ती अतिका उडू वो अभी उसने पिति आई जॉइंड किया तो उसने का कि नेकस्ट अतिका उडू आप बात करें उसको जवाब दे क्यूंग उसको जवाब भी क्यूंगे उसके पास कोई जवाब सब बिल्कुर बुसके जारता है सर हमें एक छोटी सी ब्रेक के लिए जा रहे हैं दुबारा आके दर से कंटिन्यू करेंगे जी नाजरीन यहां से हम चलते हैं एक छोटी सी ब्रेक की तरफ और फिर वापिस आते हैं विल्कम बैक नाजरीन हम वापिस आ चुके हैं ब्रेक के बात दुबारा चलते हैं महमानों की तरह हो जहां हम उन्हें उस्से में छोड़ गएते हैं दुबारा वही से बात शिरू करते हैं लेकिन सर मुझे अब तोड़ा सा ये बताई आप लोग के अंदर भी जगड़े चल रहें पाकिस्तान में बहार भी इंडिया की तरफ से भी आपको पता है के बार्डर पे जो है टेंशन बनी हुई है अफगानिस्तान के साथ भी हमारे कोई खास अच्छे तालुकात नहीं है तो ये किस तरह से सही होगा के बार्डर वालों के साथ हमारे तालुका ठीक हो नहीं ता मैं अफगानिस्तान से शूरू करूंगा और इसलिए अफगानिस्तान से शूरू करूंगा के मेरा जो हलका इंतखाब है मेरा वो अफगानिस्तान के साथ बार्डर पर है और सबसे imported तुर्खाम जिसका नामें जिसके उपर क्लेश भी हुआ था भी चार पांच महीने पहले जो गेट वहाँ बन रहा था अफगानिस्तान के साथ हमारे तालुकात अच्छे नहीं अच्छे थे हमने खुद खराब कि हमारे पालिसियों ने उसको खराब किया अफगानिस्तान अफगानी कौम के उपर जितना एहसान हमारा है और मानती भी है हमने उसको जाय किया सिर्फ पालिसियों की वज़ा से उस वक्त तो हम ये दावे कर रहे थे कि अफगानिस्तान हमारा पांच्छवा सूबा जैसा है मगर बज़े पांच्छवे सूबे का अभी हमारा जितना भी दुश्मन है आज वो अफगानिस्तान में बेटे है मगर उसको अभी भी हम दुसरे तरीके से कमजोर नहीं कर सकते एक तरीके से कर सकते हैं कि पॉलिसी से अगर हम अफगानियों के साथ पॉलिसी अच्छा करें अफगानियों के साथ इतिमाद बहाल करें अफगानिस्तान के साथ आने जाने में जो रुकावट है उसको खतंग करें हम गाड़ियों में वहां जाए वो यहां आए जैसा कि फार्सी स्पीकिंग के मुतलिक यहां कहा जाता है कि वो इंडियन लॉबी है और वहां स्पेशली पंजाबियों के मुतलिक एक किसम का वो बेतेमादी है कि पंजाब यह करता है तो यह सब चीजे इसी से खतम हो सकता है कि वहां जो स्टेक होलडर्स है उनको फैसले करने का एक्तिया जाए और यह तमाम गलत फेमिया खतम करा दे और एक नेबर जैसा और दूसरे यह कि हमारा अफगानियों का और हमारा पाकिस्तानियों का कल्चर टीडिशनल सब कुछ एक है यहां जब वो आये थे और खुश थे क्यों खुश थे कि उनको गर गर जैसा माहूल यहां भी मिला था तो यह हम बहुत बड़ा मैं समझ रहूं कि हम खारजा फारन पॉलिसी में हम बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हैं अब ही हार्ट आफ एश्या कान्फरंस हो रहाता है उसमें अफगानिस्तान ने इंडिया का साथ दी इससे बड़ा कमजूरी हमारे लिए और कोई नहीं हमारे फारन पॉलिसी में वज़ा क्या है कि जो जिन लोगों का जिमेदारी है उनको एतिमाद में ने लिया जाता है और यहां इसी में बेट कर पॉलिसीया बनाए जाता ह अब ही मैं आपको बता हूँ यही तुर्खाम के ओपर जो कलेश हुआ था अगर इसमें मुझे मैं अपना आपको सबसे कमजोर बंदा समझता हूँ मगर इस वजह से मेरा इज़त वहां है कि मैं उनका निबर हूँ पडूसी हूँ अवानियोग अगर मुझे कहते हैं वहां फोर्सिस यह सेवल इड्मिनिस्टेशन के आप जाए और इन से बात करें शायद हमारा यह कितना सीनियर आफिसर शहीद नहोता शायद हमारा यह आज तक इस बॉर्डर के उपर एक गोली भी इससे पहले नहीं चला है नखून बहा है और जब हुआ है तो बजाए एक चोटे बंदू के गोली से बहुत बड़ा गोली चल किया है लेकिन सर हम कब ता किसी टैंशन में रहेंगे और सर इवन इंडिया के साथ भी तो अभी अभी इंडिया के उपर मैं आता हूँ इससे बड़ा नुकसान और कोई दुश्मन आपको नहीं पहुंचा सकता है जितना नुकसान हमें इंडिया से पहुंचा है अभी इंडिया का जो सोच बना हुआ है पाकिस्तान के मुतलिक कि ये कबाईली इलाकों में इनका फोर्स बेजी है मैं इस प्रोग्राम के तुरू इंडियन को एक मेसेज देना चाहता हूँ पीछले सौ सालों में तारिख में कहां भी नहीं किसी को नहीं मिलेगा कि गुरिला वार में किसी ने इतना जल्दी कामयाबी हासिल किया जितना हमारे फोर्स ने एक साल के अंदर अंदर गुरिला वार में कामयाबी हासिल की उसकी वज़ा कबाईली था उसकी वज़ा वहां लोकल पबलिक था कि उन्हें ने फोर्स के साथ दिया और आइंदा साथ सालों में भी इसका तारीख नहीं मिलेगा अफगानिस्तान चोटा मुल्क हैं दुन्या की ताकत वर तरीन फोर्स और दुन्या की जदीद टिकनोलिजी के साथ नेटो फोर्स अमेरेकन फोर्स फलाना फोर्स फलाना इतिहादी ये सब आए और उन्हें एक अफगानिस्तान को कवर नहीं किया एक अफगानिस्तान को कवर नहीं किया कल भी हदसा हुआ है वो बगरा मेचारा मेरे कर शीद पूड़े अमेरिका विटनाम को नहीं काबू कर सका उधर हर गया इतना सामल था वो तो सिर्फ अमेरे का आया था ना विटनाम में यहां तो पूरा दून्या आया था व्ठानिस्तान में अमन के लिए जरूरी है और इसके लिए three-prong strategy की जरूरत है तीन किसम के contact people to people, government to government और establishment to establishment इसटबिश्मेंट तो इसटबिश्मेंट हो और बाकी दो नहीं हो अमन नहीं आएगा, खाली government to government हो जब तक इन तीनों एंगल्स पे काम एक साथ नहीं होगा तब तक अमन नहीं हो सकता बाकी पात जहां तक इंडिया की बात है इंडिया का देखें बात ये कि वो जबरदस्ती एसकलेशन अब ये सी पैक आया है पाकिस्तान में डिवलप्मेंट हो रही है वो किसी ने किसी तरह पाकिस्तान को जंग पे उकसार आए तो ये हमने बड़ा ही सियासी तदबर और हमने इंटरनेशनल रिलेशन को भी देखना है कि हम उस जंग के ट्रैप में ना पढ़ जें वो एलो सी पे बार बार जो है वो अन प्रोवोक्ट फाइरिंग करेगा वो धमाके करेगा वो इस तरह की चीज़े हमें अब अपना हाउस करने हमने और स्ट्रेंज हैं क्योंकि यह सी पैक तब ही काम्याब होगा जब पाकिसान में अमन हो और हम इस तरह किसी इंडिया के ट्रैप में ना फज़ने जंगी जनून को जो बात अफगानिस्तान के लिए बता रहे हैं के जी पीपल टू पीपल काउंटेक और स्टैबलिश्मेंट यह जिससे के तालुकात अच्छे हो तो यही चीज़ इंडिया के लिए क्यों ने अप्लाय होती तेकि इंडिया की गभर्मेंट का एक उदर जो भी नेशनल सेक् है जो इंडिया का प्राइम मनस्टर है जो खुद कहते है कि मैं खुद इन्वाल था पाकिस्तान तोड़ने में इंडिया का जो हलात है जो और अफगानिस्तान का वो बड़ा मुखतलिफ है इंडिया की जो पॉलिसी है वो मवानिस्तान में ने अप्लाई कर सकते है पाकिस्तान की और इंडिया में ने और इंडिया तो चाह रहा है कि किसी तरह एक वार का सिस्टम क्योंकि ए देखे मुदी आया था एकनॉमिक एजिंडा पर वो बुरी तरह इंटरिनरी फेल हो चुका है कॉंग्रेस और अपोजि आपकिस्तान ने जो बड़ी इंवेस्मेंट की है पाकिस्तान में तो उदर भी उसने कोई अपनी लोयल्टी दिखानी है कोई अपने नंबर बनाने है तो ये सारे एस्पेक्ट जो है वो इंडिया की तो वो कांटेक्स्ट दी दूसरा है जो कांटेक्स्त है तो नेचिरली वो बिलकोल मुट्रिफ है, लेकिन, इसका ये मत्तब नी है, कि इंडिया ने, लेकिन, सांप का नेचर है, वो काटेगा, बिच्छू ने डंग मारना है, लेकिन इसका मत्भ ये निए थीखा है, कि अगर इंडिया कर रहा है, तो हम अपने जो गार्ड है, उसको लूज पर दे पर वहीं बात फाटा की तरफ आ जाता है, मैं फाटा का बात इसलिए करूँगा कि मेरे उबर्जी मेदारी ज्यादा फाटा का, इंडिया जो है आज जो फाइदा उटा रहा है, और जो टक्टू कर रहा है, सीपेक के लिए, नाकाम बनाने के लिए, और फाटा की वज़ा से क पहले इन 65 सालों में, मगरीबी सरहत की उपर एक फाजी का भी जरूरत नहीं होता था, और न था, अगर ये पॉलिसी वहां इंप्लीमेंट हो जाता है, फाटा में स्टीम लाइन में आ जाता है, मैं समझता हूँ कि वो जो दस साल पहले जो पोजिशन होता था हमारा की वज़ा से, और मैं मैं नो जो कहां कि ये रिफ़ाम कबाईलियों का निए, ये रिफ़ाम पूरे पाकिस्तानी आवाम का है, ये रिफ़ाम इस रीजिन का है, अगर फाटा को इसी तरह चोड़ा गया, जिस तरह है, तो जिस तरह अफ़गानिस्तान दुन्या के लिए शर वग्रला रहेगा और बनेगा अगर इनकी आउपर सबसे पहले पकिस्थ, वह इस रियासत नहींठी पूरा नहीं की, इस रियासत इस हुकुमत के अंदर जो लीडर्शीप है, उन्हों नहीं अपना जै। पूरा कि हमने तो अपने आवाम का आवास जो है वो तो हमने पार्लीमेंट में ले आया अब भी आगे implementation हुकूमत का जिमेदारी और फाटा के साथ साथ बलुचिस्तान का अंसर को हमें एग्डोर नहीं करना चाहिए बलुचिस्तान में development गर्मेंट पे एक्स्ट्रा जिमेदारी है कि जो फंड्स मिलें उसको सही तरी क्योंकि अगर बलुचिस्तान की अपलिफ्ट हो जाती है तो उसकी सारी तो बलुचिस्तान में जितनी तरकी की जरूरत है बलुचिस्तान में जितने रिफॉर्म्स की जरूरत है ताके इंडिया बलुचिस्तान को इस्तेमाल ना कर और उसने stated अजाए में कि हम कश्मीर में अगर आप आवाज उठागे तो हम बलुचिस्तान में अन का ना नाम लिया कराची का नाम लिया उसने काबाईलियों का नाम नहीं लिया उनको पता था फाटा के लोगों का इनको हम ना खरीद सकते हैं ना इसका और उनको भूल गया तो यहां से इंस्टेक्शन मेला का वैलियों को किया आप वापस आजाए पिर इंडियन फॉर्स इनियन अगर एरपोर्ट में आए नहीं तो पक्तुन जिस तरह पूरे पाकिस्तान में अगर पाकिस्तान आज तक लोग पूरी दुनिया ने कोशिश किया रश्या आया आए अफ़ानिस् को हम टुकले टुकले करें दुनिया की बाकी फॉर्सिस आए अफ़ानिस्तान में उन्होंने कोशिश की वो मैं समझता हूं कि यह सरफ पक्तुनों की वज़ा से हुआ है कि पाकिस्तान को अलहम्दुलिल्ह वो जो सोच से दुश्मन कोशिश करता है वो नाकाम हो जाते है औ एक गाउं एक वहां उलुस वाली कहा जाता है जो डिस्ट्रक होता है और वहां जो प्राविंस होता है उसको उलायत कहा जाता है एक जगह भी वहां भी ऐसा नहीं है जहां पक्तुनाबाद नहीं है और यह मैंने अफगानिस्तान के प्रिजिडन हाउस में मैंने यह बात कह पक्तुनों को भी उनके राइट्स मिलने चाहिए बाकी जो चोटे सूबें बलजस्तान में भी सिंद में भी और सब मिलके पूरा एक पाकिस्तान एक उल्दस्ता है ठीक है ना तो हम अगर अपनी ग्रिवेंसे शो करते हैं पंजाब के खिलाफ या फेडरेशन के खिलाफ्स का मैं यहाँ पर आखरी में सार एक च्छोटी सी बात में करना चाहूंगी कि आप च्छोड़ा तो कमेंट कर दें के जो कहा जा रहा है जो नेक्स्ट वार होगी वो पानी की जंग होगी जिसकी वज़ा से कश्मीर में भी जो है वो बेसिकली पानी की जंग एक तरह से चल रही सब के उपर इंडिया ने डेम्स बना लिये और हमने पहले से नहीं सोचा और हम नहीं बना रहे हैं और इंटरनेशनल ला क्या है अगर किसी मुल्क से पानी गुजर रहा हो और वो कंट्री उस पानी के उपर कानूनी तो शायद रिस्टर साब को ज्यादा पता होगा कि 60 पर पर वो अपना जुरूरत पूरा करता है तो जिस मुल्क से पानी आ रहा है उसके उपर पर वो डिम नहीं बना सकता है यह तो हमें पहले सी इसके उपर काम करना चाहिए था कि यह पानी किसी दूसरे मुल्क से आ रहा है हमारे मुल्क के अंदर नहीं है तो जहां से आ रहा है इसके उपर हमने 60% अपना फाइदा उसे उठाना चाहिए था तो तब दूसरे मुल्क को हक ना बनता इस वक जूफ इंडिस Water Treaty जो ए वहुए इंफॉर्स है उसमें रिवर्स दे डीगी है एगी से ईस्टर रिवर्स कौन सी नियुकर की बहुत शुक्री आप लगों का क्या पलग शो में आए जी नाजरीन यहां से हम चलते हैं क्लोजिंग की तरफ और इंशालला फिर आपसे नेक्स्ट वीक मुलाकात होगी आप हमें लिखना ना भूलेगा क्या शो आपको कैसा लगा अल्ला हाफिस पत्र रचो में हमें लिखना यहाएं की तर शो आपको कैसा out कर sûr चखना नाल विएल हिए ज। इलागवें लिखने घरेन शेजिके बहुत जो आपते हैं क्या वें में उलूलेग भूलेग तरूले पलगात हैं लिए जोलेगिंगें पलंज नहरे सिरिक शलागई containsया